नमस्ते दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम आपको Neem Karoli Baba ji की एक कहानी के बारे में बताएंगे। ये कहानी तब की है जब Neem Karoli Baba ji अपने Allahabad के आश्रम में ठहरे हुए थे। तभी एक सज्जन व्यक्ति और उनकी पत्नी Neem Karoli Baba ji के आश्रम में पहुंचे। उस व्यक्ति को Neem Karoli Baba ji पर जरा सा भी विश्वास नहीं था और वे गुस्से से Neem Karoli Baba ji को देखने लगा। उस व्यक्ति ने Neem Karoli Baba ji के पैर तक नहीं छुए, लेकिन उसकी पत्नी ने पैर छूकर आशीर्वाद जरूर लिया। कुछ समय बीतने के बाद वो व्यक्ति Neem Karoli Baba ji के पास गया और कहा, बाबा जी मुझे आशीर्वाद दीजिए। लेकिन उस व्यक्ति के मन के अंदर Neem Karoli Baba ji के प्रति जरा सा भी विश्वास नहीं था। तब Neem Karoli Baba ji ने पूछा, बेटा तुम्हारा नाम क्या है? उस व्यक्ति ने कहा, बाबा आपको मेरा नाम तक नहीं मालूम, आप तो बड़े अंतर्यामी हो ना। Neem Karoli Baba मुस्कुराए और कहा, तुम्हारी मौसी जो Allahabad के हॉस्पिटल में है वो अब कैसी है, ज़रा बताना। वो व्यक्ति समझ गया था कि Neem Karoli Baba ji को सब कुछ मालूम है। वो सिर्फ उस व्यक्ति की परीक्षा ले रहे थे, उसके लिए उसका नाम पूछा। तब Neem Karoli Baba ji ने कहा, बेटा काशीराम, मन में हमेशा श्रद्धा होनी चाहिए, तभी आपको ईश्वर दिख सकते हैं। जब आपके मन में शंका होती है तब आप ईश्वर को प्राप्त नहीं कर सकते। हमेशा खुश रहो मेरे बेटे, हमेशा खुश रहो। तब उस व्यक्ति को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने Neem Karoli Baba ji से माफ़ी मांगी और वो व्यक्ति Neem Karoli Baba ji का भक्त बन गया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।